नमस्कार दोस्तों, तो Goutam Cook के चैनल पर सबको स्वागतम। आज बनाएंगे Veg Biryani. बिरयानी सबको पसंद है, किसी को वेज किसी को नॉन वेज। नॉन वेज तो बहुत दिया हूँ, तो आज वेज देते हूँ। तो Veg Biryani एक बार बना के खाइए इस तरह से, बहुत मज़ा आएगा दोस्तों। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी और डिलीशियस बोलूँगा, बहुत सामान इसमें आता है। तो चलिए शुरू करते हैं Veg Biryani.
तो सबसे पहले एक मिक्सिंग जार ले लेना है, मिक्सिंग बॉल। तो इसमें एक कप दही डाल देंगे और डाल देंगे जस्ट थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, डाल देंगे गरम मसाला, थोड़ा सा जीरा पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्ची। तो जीरा पाउडर भी डाल देते इसमें थोड़ा सा। तो यहाँ पे हमने एक चम्मच होममेड बिरयानी मसाला डाला हो और डाल देंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको अच्छा से मिला लेंगे। तो देखिए तैयार है। यहाँ पे हमने कुछ सब्जी ले लिया, जैसे हरा मटर, फूलगोभी, गाजर, आलू और बीन्स। तो बस इतना ही सब्जी लिया हूँ, आपको मन चाहे कोई भी सब्जी आप डाल सकते हैं। तो हमारा दही के साथ जो मसाला फेंट के रखा था उसमें हम डाल देंगे सारे कटे हुए सब्जी, फूलगोभी, गाजर, बीन्स। आप अपना मन चाहे कोई भी सब्जी डाल सकते हैं, क्योंकि मिक्स वेज है तो आपको जो भी पसंद है आप डाल सकते हैं। यहाँ पे मटर हमने बाद में डालूंगा। तो सारे सब्जी को क्या करना है, अभी अच्छा से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सोया चंक ले लिया हूँ, सोयाबीन। तो इसको नमक हल्दी लगा के अच्छे से फ्राई कर लिया हूँ। ओके, तो पानी गर्म करके इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बड़े इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो तीन छोटे इलायची, एक Jabitri और डाल देंगे थोड़ा सा लौंग, दो तेज़पत्ता। बस इसको डाल के एक हरा मिर्ची डाल के इसको पाँच से सात मिनट अच्छा से उबाल लीजिए। तो इसका खुशबू पूरा पानी में आ जाएगा। तो पाँच सात मिनट में उसको उबालने के लिए रखा है। तो अब तक हम प्याज का एक बेरेस्ता बना लेते हैं। तो तेल को क्या करना है दोस्तों, पहले हाई फ्लेम में रख के फिर मीडियम फ्लेम में आराम से इसको पकाते रहना है। तो इसका फुल जो बनाने का तरीका है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दिया हूँ, इसको शॉर्टकट में बना के दिखा रहा हूँ। ये देखिए बेरेस्ता बन के तैयार है। थोड़ा सा कच्चापन जो दिख रहा है वो इसका गर्मी से पक जाएगा और अच्छा से फ्राई हो गया है। तो सबको निकाल लेंगे।
तो पानी भी हमारा तैयार हो चुका है देखिए। तो एक काम करेंगे, इसका जो INGREDIENTS सारे हैं हमने डाला हो इसको फेंक देता हूँ, क्योंकि इसका जितना भी खुशबू या फ्लेवर जो है सारे पानी में अच्छा से मिल चुका है, तो इसकी कोई ज़रूरत है नहीं। तो इसको निकाल लेंगे पूरा और इसमें डाल देंगे Soak RICE। मतलब पहले से मैं इसको भिगा के अच्छा से धो धा के इसको रख दिया था आधा घंटा पहले। तो इसको पकने के लिए रख देंगे। करीबन इसको 70% हम 70 से 80% तक इसको चावल को पकाएंगे। तब तक इसमें डाल देंगे नमक। नमक आप ढेर सारे इसमें डाल सकते हैं, तो चावल में आ जाएगा, बाकी तो पानी फेंक ही देंगे। और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ऑनियन वाला जो तेल है, तेल। तो इसको पकने के लिए रख देते हैं, तब तक हम दूसरा प्रोसेस कर लेते हैं। तो एक पतीला ले लीजिए, आपको जिसमें भी बनाना है बिरयानी उसी को ले लीजिए, कढ़ाई हो पतीला हो। तो इसमें डाल देंगे एक चम्मच भर के फ्राई प्याज वाला तेल और उसमें डाल दिया थोड़ा सा जीरा और छोटा सा एक प्याज, क्योंकि हम बिरेस्ता बहुत सारे बना के रखा हो। अगर आपको दोबारा प्याज नहीं डालना है तो आप बिरेस्ता भी इसमें डाल के बना सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा प्याज इसमें डाला और इसको अच्छे से फ्राई कर लिया। तो बाकी हमारा जो Marinate किया हुआ सब्जी है उसको इसमें ऐड कर देंगे और इसको थोड़ा देर पका लेंगे। तो पकाने के बाद इसमें हम डाल देंगे हरा मटर, क्योंकि मटर को ओवर कुक करने से इसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है, इसलिए थोड़ा सा मैं लास्ट में डाल रहा हूँ, क्योंकि सब्जी में थोड़ा सा क्रंचीपन होने से खाने में बहुत ही मज़ा आता है। तो देखिए चावल हमारा 70% लगभग पक चुका है। तो चावल को सब्जी के ऊपर डाल देंगे। तो देखिए सब्जी में पानी भी है, थोड़ा दही वाला ही पानी है, दही थोड़ा ज़्यादा डाला था तो इसलिए हमें एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो एक राउंड मैं ऐसी चावल डाल देता हूँ और इसके ऊपर से डाल देंगे बिरेस्ता, भुना हुआ जो हमारा प्याज है, और डाल देंगे ये सोयाबीन जो हमने फ्राई करके रखा था, छोटा वाला साइज़। ये डालने से भी खाने में बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया और पुदीना के पत्ते ढेर सारे। इसके ऊपर से मैं फिर से चावल डाल के एक लेयर बनाऊंगा सेम। लेकिन दोस्तों अगर आपको ऐसे लेयर नहीं बनाना है तो सब कुछ आप एक ही बार में डाल सकते हैं। चावल में नीचे बिरेस्ता डाल के ऊपर में पूरा चावल डाल दीजिए और उसके ऊपर से पुदीना और धनिया डाल दीजिए, तो भी अच्छे से बन जाएगा। इस टाइम में फ्लेम या तो बंद करके रखिए, नहीं तो एकदम स्लो में रखें, ठीक है। पूरा हाई में मत रखिए, नहीं तो पानी पूरा नीचे से सूख जाएगा तो नीचे लगने का चांस बहुत ज़्यादा होता है। तो ऊपर से दोबारा सेम प्रोसेस, ऊपर से बिरेस्ता डालेंगे, धनिया पत्ता, पुदीना के पत्ते, आ गया धन पुदीना और इसके ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा बिरयानी मसाला, होममेड बिरयानी मसाला है, इसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे। और डाल देंगे इसके ऊपर थोड़ा केवड़ा वाटर, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप चाहे रोज़ वाटर भी डाल सकते हैं। और ये है मीठा अतर, अगर अवेलेबल नहीं है तो इसको स्किप कर सकते हैं, खाली केवड़ा वाटर और रोज़ वाटर से भी काम हो जाता है। ज़्यादा नहीं है, बहुत ही हार्ड होता है, तो इसको थोड़ा सा तीन चार बूंद डालना है, ओके। और यहाँ पे हमने ले लिया केसर वाला मिल्क, पहले से भिगा के रखा था, इसको भी ऊपर से डाल देंगे थोड़ा और डाल देंगे इसके ऊपर से सोयाबीन। और फिर हम डालेंगे इसके ऊपर तेल, ऑनियन फ्राई वाला तेल जो बेरेस्ता फ्राई किया था उसी का तेल हम इसमें यूज़ कर रहा हूँ, एक बड़ा चम्मच। आप चाहे तो ऊपर से घी भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको दम देने के लिए अभी क्या करना है दोस्तों, एक ले लेंगे सिल्वर एल्युमिनियम फॉइल, अच्छा से इसका पतीला का मुंह बंद करेंगे और ढक्कन लगा के, तो इस तरह से बंद करने से आपका स्टीम जो है बिल्कुल अंदर रहेगा और बहुत अच्छे से दम हो जाएगा। तो ऊपर एक ढक्कन लगाना है और एक वेट डाल देंगे हम, यहाँ पे एक पत्थर डालता हूँ, आप कुछ और डाल सकते हैं। और इसको पहले पाँच मिनट हाई फ्लेम, उसके बाद पूरा लो फ्लेम में पकाना है दस से बारह मिनट। और उसके बाद देखिए दोस्तों क्या रंगत है। अगर आपको लगे पतीला आपका पतला है, जलने का डर है, तो आप नीचे एक ऑफकोर्स नीचे एक तवा रख सकते हैं। तवा के ऊपर पतीला रखिए, फिर आपका जलने का चांस बहुत ही कम रहेगा। और बीच बीच में पतीला को थोड़ा आगे पीछे करके जलाइए, फिर देखना नीचे थोड़ा सा भी नहीं पकड़ेगा। आप देखिए कितना अच्छा से पका है, ये देखिए दोस्तों, शुक्र है हमारा तो बिल्कुल भी नहीं लगा है नीचे। और सब्जी भी बहुत ही अच्छा से पका है, थोड़ा क्रंची भी है, तो खाने में बहुत ही लाजवाब होगा। तो बिरयानी तो अच्छा बना लेता है कोई कोई आदमी का, क्या होता है बीच में से काटने से टूट जाता है। तो हमेशा बिरयानी का जो चावल है एक साइड से निकालिए तो बहुत अच्छा से निकलेगा। देखिए दोस्तों कितना बढ़िया से आया है कलर, और चावल भी पूरा खिला खिला है। तो दोस्तों अगर चैनल पर नया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, रेसिपी अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें। इसको डेकोरेशन के लिए ऊपर से डालिए थोड़ा सा बेरेस्ता और ऊपर डाल दीजिए एक पुदीना के पत्ते। बस दैट्स ऑल. बहुत ही डिलीशियस है दोस्तों। Thank you for watching.